मेगा स्टार सलमान खान ने अर्पिता की बेटी और परिवार संग ठूम नाम से मनाया अपना 58 वां बर्थडे मामा वाहन जी ने मिलकर काटा 3D टियर केख फोटोज हुई वाइरल अठारवें भोजपूरी फिल्म अवाड 2023 में युवा दिलो की धड़कन कहे जाने वाले अभिनेता अर्विन अकेला कल्लू को सर्वर्षच्ट अभिनेता के अवार्ड से और अमरपाली धूबे सर्वर्षच्ट अभिनेत्री के अवार्ड से नवाज अगया वहीं परमोश शास्त्री सर्वस्टेश्ट निर्देशक बने ओसकर विनिंग फिल्म पैरासाइट के अबिनेता ली सुन क्यूइन का अदिधन हो गया वह 48 वर्ष के थे सालार की आंदी थमने का नाम नहीं ले रही परमोश नाम की आंदी के सामने जेलर, रजनीकांत और पठान शारुख खान का जल्वा फिलाल फी का पड़तावा नजरा रहा है क्रिश्मर्स की छुट्टी के मौके पर परमोश ने साबित कर दिया आज भी वह बॉक्स ओफिस के बाहु बली है अमीर खान की बेटी आयरा खान की शाधी का जशन हुआ शुरू है की फिल्म मैं अटल हूं का गाना पहले देश रिलीज Ó गया है मैं अटल हूं देश के पूर परदानमन्तरी अटल विहारी वाचपई के जीवन पर आधारित फिल्म है जोया के किरदार में पूरे देश का ध्यान खीचने वाली त्रिप्ती डिमरी को एनिमल से सबसे ज़्यादा फायदा हुआ है रिपोर्ट के अनुसार त्रिप्ती को मुजिकल रोमेंटिक ड्रामा फिल्म आश्की थ्री में कार्तिक आयरन के साथ कास्ट किया गया है जिसके डारेक्टर अनुराग बसू है पावर स्टार पावन सिंग का गाना कलक्तिया राजा हंडर्ड मिलियन्स व्यूज के पार जैश कुमारवय निदी मिश्रा की अपकमिंग फिल्म लाडव 2 की शूटिंग हुई शुरू हो गए हम को मिल रहे प्यार से खुश हुई अनन्या शोशल मीडिया पर लिखा थैंक्यू नोट